तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजेगा जब मैं आपको सेशन की शिर्वात करूँगा देखिए वोकैबलरी बहुत इपॉर्टे है अगर आपकी वोकैबलरी स्ट्रॉंग हो गई तो आपको वो रिडिंग कॉम्प्रेंशन भी जल्दी जल्दी सौन में आना है इसलिए वोकैबलरी को स्ट्रॉंग करो डेली पांच फिर दस फिर पंद्रह ऐसे करते करते अपनी वोकैबलरी बढ़ाओं कम से कम नहीं तो तुमको दो हजार ते तीन हजार वर्ड याद होए चाहिए ठीक है चलो अब मैं यह पांच वर्ड से आपको तरीका बता दे रहा हूं देखो आप लोग टीचर के पास तरीका सीखने यह नहीं कि पूरा पूरा सीलेबस दीख लेंगे एक बार मैंने तरीका समझा दिया उसके पड़ने पड़ना आप ही को है चीक है चलिए सबसे पहला वर्ड है स्मैटरिंग आज मैं आपको याद करने का थपड़ा अलग तरीका बताऊंगा निमोनिक कहने का मतलब है उसको की आपको किसी चिजफ का ज्यादा नॉलेज नहीं थोडर थोड़ा नॉलेज़िए कुछ कुछ नॉलेज़ ठीक है अब इसको याद कैसे करेंगे पहले तो इस वर्ड को थीन बार स्मैटरिंग मैं का मीनिग क्या होता थोड़ा कुछ ठीक है जादा नहीं जैसे आपको किसी चीज़ की बहुत कम नौलेज है तो I have a smattering knowledge about this अब इसको याद किसे करेंगे देखो मैंने यहाँ पर एक word लिखा हुआ है यह यह देखो sound like shatter sound like shatter अब देखो इससे याद कर लेंगे shatter का मीनिंग क्या होता है बिखर जाना तो जब कोई चीज shatter हो जाएगी तो उसके कुछ-कुछ parts दिखाई देंगे smattering को आप लोग relate कर लो shatter से shatter माने होता है बिखर जाना तो जब कोई चीज बिखरेगी तो उसके कुछ-कुछ चीज़ें हमें पताऊंगी थोड़ा-थोड़ा पता होगा जाधा उसके बारे में नहीं पता होगा क्योंकि जब वो complete होगी तब हमें उसके बारे में पूरा पता होगा तो स्मैटरिंग वर्ड मैंने आपको याद करा दिया है स्मैटर का मतलब शैटर शैटर जब कोई चीज बिखर जाती है तो आम उसके बारे में कुछ-कुछ पता होता है थोड़ा-थोड़ा पता होता है नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड combination आप देखो यह त्लक वाला वर्ड समझ याशे याद करना है पहले वर्ड को इस पर चेक भी कर सकते हैं तो सॉर्डड का मतलब होता है घिनोना जब कुछ चीज बहुत गंदी दिखाई दे डिर्टी स्वालिट चीक है तो जैसे मानलो अगर आप बात करो कि आप एक बहुत ऐसी इसलामेरिया में रहे हो तो वह सॉर्डड उसकी गलियां कैसी होंगी सॉर वह पलेटिकल केम्पेён लॉँँज करता है जिसमें वह बहुत गंधी चीजों का यूज्ज करता है जो मतलब बेल्ट मट और तो आप लोग कर सकते हो कि उससो मतलब वो बहुत घिनौनी चीज़ है तो sordid campaign भी कर सकते हो sordid political campaign, चीक है तो sordid का मतलब होता है घिनौना, गंदा चीक है, इसको याद कैसे करेंगे sordid, सुनने में कैसा आ रहा है so dirty, ये देखो sordid, sordid सुनने में कैसा आ रहा है so dirty, चीक है तो sordid का मतलब हो गया so dirty जब कोई चीज बहुत गंदी हो चीक है? तो मैंने याद करने का तरीका भी बता दिया sordid का मतलब क्या है? sordid का मतलब है so dirty मैंने आपसे पहले भी कहा है दिखो एक चीज हमेशे आद रटना है English एक language है language को सीखने में टाइम लगता है और language logical नहीं होती है वो error और trial से आती है चीक है? बार-बार अगर आप उसके साथ involved रहो के तो आपको आजाएगी और उसको याद करने के समझने के बहुत सारे तरीके बनाने पुटते हैं यही तरीका और कुछ नहीं है तो sordid माने होता है गिनोना so dirty चीक है? तो यह चीज़ आप लोगको clear हो गई ऐसा ही निमोनिक बना-बना के आपको याद करना है तो आपको याद रहेगा और एक और बात मैंने आप सका है अगर आपको word का sense पता है तो आप exam में answer जरूर टिक कर दो कभी कभार reading comprehension के जो questions आते हैं उसमें क्या होता है कि आप जब उसको पढ़ रहे होते हो तो आप से फुसान ही एंटानिम से नॉनिम तो कभी कभार comprehension पढ़ना भी नहीं पढ़ता है ऐसी हो जाता है यह हमें word का meaning पता होता है चलिए next word है medal middle का मानि होता है हस्त शेफ करना है किसी चीज में interfere करना middle को तीन बार बोलिए middle, middle, middle middle का meaning होता है हस्त शेफ करना किसी चीज में interfere करना तो अगर आप किसी चीज के usage बता दे रहाँ the government should never meddle with religious affair government को कभी धार्मिक चीजों में हस्त शेप नहीं करना चाहिए तो medal का मतलब क्या होता है? interfere करना चिक है? अब इसको याद कैसे करेंगे? देखो यहां पर लिखा है मैंने me deal medal का मतलब क्या हुआ है? medal, medal को सुनाई मैडल सुनाई दे रहा है me deal, मुझे deal करने दो मैडल सुनाई दे रहा है मीडीय, लेक्मीडीय, बने क्या होता है किसी चीज में इंट्रफयर करना मलख है अपनेई आपनेई करनाच मीड मतलब क्या होगा कि मुझे डील करने दो तो मैडल मतलब हस्त शेप करनाच मुझे डाफे में चैंट बैट से इमस्ट आफं़ defending ब्यूकॉलिक का मतलब होता है जो ग्रामीन होता है जब कोई चीज आपकी गाउं से और उसकी लाइफ से रेलेटेड हो तो हम लोग उसको ग्रामीन बोलते हैं ब्यूकॉलिक बोलते हैं जैसे मैं शहर में रहता हूँ लेकिन फिर भी मुझे गाउं की जो मतलब इन्वार्मेंट है वो बहुत पसंद है तो इसलिए हम उनको बोलते हैं ब्यूकॉलिक चीक है तो आपको समझ मागिया होगा ब्यूकॉलिक का मतलब क्या होता है ग्रामीन तो ब्यूकॉलिक को तीन बार बूलिए ब्यूकॉलिक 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 का मतलब होता है ग्रामीन अच्छा लेकिन आप इसको याद कैसे करेंगे ब्यूकॉलिक में देखो तो ब्यू आ रहा है, ब्यू माने बुल, और बुल आपको जाहतर कहा दिखते हैं, गाउं में दिखते हैं, देखो ब्यू कॉलिक में ब्यू आ रहा है न ब्यू यह देखो, ब्यू तो ब्यू माने क्या होता है, ब्यू माने होता है बुल, चीक है तो ब्यू कॉलिक किसले हो ग जैसे कि लोग ऐसी कंडीशन में रह रहे हैं जहां पर कोई पानी नहीं है तो एसी कंडीशन को क्या वोलेंगे रेचेड मतलब अन्प्लेजेंट कंडीशन होगी लो क्योंगी मन्हूस होगी चीक है तो सिनोनिम्स भी दिये हैं एब्जेक्ट और डिपलॉरेबल हलाकि मैंने इसका निमोनिक आप खुद बनाना ठीक है तो यह पांच वर्ड मैंने आपको बताए है इन पांच वर्ड को बार बार पढ़िए देखिए वोकैबलरी इंप्रूब करना बहुत जरूरी है इसलिए जादा से जादा वर्ड पढ़िए आपको याद हो जाएगा ठीक है और एक बार फिर सेղास्स्स कर लेते हैं है इंप है कुछ सवाडम मतलब होता भी गीनओना सोड़ी मेल का मतलब बेल मुझे मुझे हस्ने करने दो इंट्रफेर करने का मतलब दीु ओकलिक है प्सका आप यार्भ करने का तरीका कमिंट पलब करेगा होगा इसको लाइक जरू करिएगा शेयर जरू करिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी ठीक है डेली पांच वर्ड आपको बारा बजे मिलेंगे इस चैनल में ठीक है ठीक है ठीक है ठीक